Welcome back to all. देखिए हम लोग कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट vector_IDENTITIES देख लेते हैं, ठीक है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो वन बाई वन देखेंगे और काफ़ी सिंपल है, पहले से आप लोग इसको देखते आए हो बीएससी लेवल पे, तो आपके लिए ये मुश्किल नहीं होगा, राइट। जैसे जैसे देखिए पहला ये होता है ना कि अगर मैं किसी स्केलर फंक्शन की बात करूँ, स्केलर फील्ड की, ठीक है, यहाँ पे यू जो है वो क्या है, वो आपका है स्केलर फील्ड। तो स्केलर फील्ड के लिए क्या होता है, curl gradient u का वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। देखिए ये हो गया आपका curl, क्रॉस लगा दिया तो ये आपका gradient है, तो इसका जो वैल्यू है वो क्या होता है, जीरो होता है। आप चाहें तो इसको इसके ऐसे वेरीफाई कर सकते हैं, क्योंकि जो आपका जो डाइवर्ज जो आपका gradient है, तो gradient आपका देखिए ये होता है, ठीक है, ये नीचे वाला आपका gradient है, देख पा रहे हो आप, ठीक है। और curl निकालते हैं तो पहले आई जे के लेते हैं डिटर्मिनेंट में, और फिर जो डेल है उसका ऑपरेटर लेते हैं, ठीक है। तो ये पूरा डिटर्मिनेंट आप निकालेंगे, सोल्व करेंगे तो ये आपको जीरो आएगा। जैसे देखिए आई वाला बिल्कुल सेम आ रहा है, ठीक है, उसी तरीके से आपको सारा ही जे का भी आपका वही सेम आएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, सारा आपका जीरो आ जाएगा। तो बहुत ईजिली आप इसको प्रूव भी कर सकते हो, ठीक है। चलें आगे देखते हैं फिर हम लोग सेकंड क्या है। तो फिर देखिएगा यहाँ पे जो सेकंड है वो है मेरा, देखिए यहाँ पे आपको बोल दिया ना कि डेल क्रॉस डेल को क्या बोलते हैं, हम लोग नल ऑपरेटर बोलते हैं, क्योंकि वो जीरो हो जाता है, हम लोग देखे अभी। अब देखिए दूसरा है ये कि डाइवर्जेंस curl ए, ठीक है, यहाँ पे ए जो है आपका ये जो है वेक्टर फील्ड है, ठीक है। तो डाइवर्जेंस curl ए, अगर वेक्टर फील्ड होगा तो डाइवर्जेंस curl ए का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। तो आप देख सकते हो कि डाइवर्जेंस है तो डॉट लगा हुआ है और ये आपका क्या है, curl है, ठीक है। तो अब इसको अगर आप निकालना चाहते हो तो वो भी काफ़ी सिंपल होगा आपके लिए, राइट। जैसे आप इसको अगर डिटर्मिनेंट मेथड से निकालोगे तो आपके लिए यहाँ पे ये चलेगा, ठीक है। अब आप जैसे ही इसको लोगे और सोल्व करोगे तो आपका ये भी ज़ीरो आ जाता है। तो अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप रिजल्ट याद रखिए, ठीक है। बाकी आप प्रूफ किसी और मेथड से भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए फिर जो थर्ड में जो आइडेंटिटी है हमारा वो है divergence and curl of scalar field U, ठीक है। मतलब कि आपको कोई ऐसा ले लिया जाए कि स्केलर मल्टीप्लिकेशन यू है और ए आपका वेक्टर है, ठीक है। तो यू आपका स्केलर है और जो ए है हमारा क्या है, वो वेक्टर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो डेल का डॉट लगता है वो कैसे लगेगा, तो मैं मैं आपको ये बहुत अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए ये आपका है स्केलर, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, और ये है मेरा वेक्टर, ए मेरा क्या है, ए है मेरा वेक्टर, ठीक है ना, वेक्टर। तो देखिए जैसे आप डिफ्रेंशिएशन पढ़ते हैं ना कि u इंटू we का डिफ्रेंशिएशन कैसे होता है, तो u को छोड़ दिया, v को डिफ्रेंशिएट किया, प्लस फिर v को छोड़ दिया, u को डिफ्रेंशिएट किया, u इंटू we का। यहाँ पे आप कह सकते हो कि u इंटू we का डिफ्रेंशिएशन है, ठीक है। लेकिन देखिए यहाँ पे चूँकि डॉट है, याद रखिएगा कि जो स्केलर है, जो आपका स्केलर है वो जाएगा, ठीक है, चूँकि उसके साथ डॉट या क्रॉस तो लगेगा नहीं, तो स्केलर हमेशा क्या बनाता है, आपका gradient बनाता है, ठीक है। gradient का मतलब ये है कि सिंपली डेल यू के साथ में लग जाएगा, क्लियर है जी, क्योंकि यू आपका क्या है, स्केलर है, जबकि ए आपका वेक्टर है, यहाँ पे डॉट है तो ये क्या बनाएगा, ये आपका बनाएगा डाइवर्जेंस, यानी डेल डॉट ए लगेगा, ठीक है। तो आपको अब आपको ऐसे ही ध्यान देना है और ऑर्डर पे भी ध्यान रखना है क्योंकि ये वेक्टर है। तो अगर मैं अगर मैं यू को छोड़ देता हूँ, ठीक है, देखिए यहाँ पे तो सेम चीज़ लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिएगा, ठीक है, अगर मैं यू को छोड़ देता हूँ तो क्या होगा, तो डेल डॉट ए वेक्टर लगेगा, देख रहे हैं ना, ठीक है, ओके। और अगर मैं ए को छोड़ देता हूँ तो डेल यू सिर्फ बनेगा चूँकि gradient होता है, ठीक है, और डॉट यहाँ पे आ जाएगा चूँकि वो दो वेक्टर के बीच में डॉट होता है या क्रॉस होता है, तो अब ये वेक्टर है, ये भी वेक्टर है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं यू डाइवर्जेंस ए और gradient यू, इसको gradient यू बोलेंगे, ए वेक्टर, ठीक है। यहाँ पे भी ए है वो आपका वेक्टर है, क्लियर है। इसी तरीके से आप जब ये क्रॉस वाला लगाओगे तो जो आपका स्केलर है, ठीक है, वो क्या बनाएगा, वो आपका बनाएगा gradient, ध्यान दीजिएगा। और जो आपका वेक्टर है, चूँकि अब यहाँ पे क्रॉस है तो ये आपका क्या बनाएगा, ये आपका बनाएगा curl, ठीक है। और you into we का फंडा तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक और आइडेंटिटी है, वो ये है कि divergence of A cross B, तो divergence of A cross B, ठीक है, तो दोनों यहाँ पे देखिए वेक्टर है ए भी और बी भी, तो यहाँ पे दोनों का curl बनेगा, curl A dot B minus A dot curl B, ठीक है, ऑर्डर के हिसाब से जैसे था वैसे, ठीक है। ध्यान दीजिएगा तो बिल्कुल आसानी से ये सब फार्मूला आपको याद रहेगा, और आप चाहें तो इसको प्रूव भी कर सकते हैं, बट हमारे लिए अभी क्या है, अभी इंपॉर्टेंट है कि हमको फार्मूला याद होना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए फिर देखिएगा नेक्स्ट आइडेंटिटी क्या है, तो नेक्स्ट देखिए आइडेंटिटी है हमारे पास में curl ए क्रॉस बी का। तो curl ए क्रॉस बी अगर आप निकालो तो curl ए क्रॉस बी आप चाहे तो डिटर्मिनेंट मेथड से निकाल सकते हो, बट आप यहाँ पे देखो रिजल्ट याद रखना, इसका जो रिजल्ट है ये थोड़ा सा बड़ा रिजल्ट होता है, तो इसको आप चाहें तो याद रख लें, वरना इस तरह का क्वेश्चन तो आएगा नहीं, चांसेस बहुत कम है, बस आइडेंटिटीज़ है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। अगर, अगर स्टेटमेंट बेस्ड आता है और आप इतना याद रख सकते हैं तो ठीक है, आप याद रख करके कर लीजिएगा, अदरवाइज इस तरह के क्वेश्चन को आपको छोड़ देना है, ठीक है, जो थोड़ा लेंदी होता है। क्लियर है जी। तो अच्छा, फिर एक और हम लोग देख लेंगे यहाँ पे, जैसे देखिए ए डॉट डेल का वैल्यू ये होता है, तो ये तो आप जानते हो आसानी से, जहाँ ए आपका वेक्टर है, ठीक है, और ए वेक्टर है और ए आपका ऐसे लिखा हुआ होगा A X I plus A Y J plus A Z K, यानी एक्स वाई और जेड एक्सिस के अलॉन्ग में इसका कंपोनेंट आपका दिया रहेगा, तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, ठीक है, डेफिनेटली दिख रहा है आपको जी। अब देखिए curl curl ए क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर से आप देखोगे तो curl curl ए ये भी मेरा जो है एक अच्छा आइडेंटिटी है, इसको हम चाहें तो इस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं gradient divergence A minus del square A, ठीक है। ये सारा प्रूफ आपने किया हुआ है, बट अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप इन आइडेंटिटीज़ को याद रखो, ठीक है। तो ये आइडेंटिटीज़ थे, डेफिनेटली आपको अगर याद रखना है तो याद रखिए, वरना बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है एग्जाम में।
बिल्कुल वेक्टर का सिंपल क्वेश्चन आया था वैसा ही आएगा, ठीक है। तो जो ऊपर के जो एक दो तीन आइडेंटिटी थे वो आप याद रख सकते हैं, ठीक है। Thank you very much.